वाव इतनी खुब्सूरत लड़की थैंक्यू नजर न लग जाए किसी की गले में चपल लटकाया करो इतनी देर से कहां गए थे बाल कटवाने ये देखो अब मैं तुमसे दस साल छोटा लग रहाऊं के नहीं मुल्णन करवा लेते ऐसा लगता अभी अभी पैदा हुए हो यारे खुश कबर है क्या मेरी मुर्गी ने अंडे दिये तो इसमें कौन सी बड़ी बात है तू देके दिखा अच्छा बेबी सोचो मैं आपको छोड़के चली जाओं मजा आ जाएगा नहीं मैं भी सिंगल तम भी सिंगल मतलब समझ रहे हो हम दोनों की शकल खराब है जिन्दकी पजा में जैसी हो गई है चैन ही नहीं पता नहीं यह लड़किया इतना अटिट्यूड क्यों दिखाती है जबकि शादी के बाद इने बरतन ही धोना है आपको डर किस चीज से लगता है चुह से चुहा क्या मौत से बढ़के है मौत को देखा नहीं सर बाई कितने सरमेली होती यार लड़कियां क्यों बाई मैं जिसको भी परपोस मारता हूं वो अपनी डीप गायब कर लेती है ब्लॉग कर देती है तुझे सुनो ना हाँ बोलो मैं तुम्हें लाइक करती हूं ता मैं अभी तो कमेंट करता हूं सिंगली मरोगे तुम हाँ तुम तो पूरे खांदान को लेके मरोगी बहुत कुछ सहव जिंदगी में तब जाकर बे सरम हुए यहार पास सु जहर था खरीने के पैसेर नियुक्त गाँ है इतनी की सी बात ते जुक्त हो रहाई इतनी जिद्द्री मैं आ तेरा दोस्त मैं तुछे पैसे दूं इयर जहर के अरे एक, दो, तीन और यह लड़ क्या मेकप की मसीन बेबी डॉक्टर ने कहा है कि अगर मुझे ठीक होना है तो मुझे स्विजर लेंड या आस्ट्रेलिया घूमना पड़ेगा तो हम कहां चले दूसरे डॉक्टर के पास अब भी अब भी गलती से चार-पांच पड़ाम खा लिये फिर, फिर क्या हुआ की बड़ी अच्छी बताना तुझे मेरी सुन्दरता जादा पसंद है या समझदारी यही यही तेरी मलाग करने के आदा जादा पसंद है जा चली जा मैं तुझसे ब्रेक अप करना चाहता हूँ हां हां कर लो लेकिन एक बात सुरने। तुभा रे पागल हो गई, बर्बाद हो गई, लुट गई मैं हां तो मैं कॉनसा तेरे प्यार में प्रधान-मंत्री बन गया सादी तो हम रोखवा दे लेकियोगर अखती पहले लेव पहले लेव लेव? कालिव? और उसने ऐसा काम कर दिया जो कि सरकार पचास सालों में निकर पाई ऐसा क्या किया उसने अपसे गाउं के सारे लोग अपने घर में टटी करते हैं गल्फ्रेंड तो पतली होनी चाहिए ताकि गुस्तायत उठा के फैक सके हर इनसान की जिन्दिकी में तीन वक्त जरूर आते हैं सुबै दो फैर शाम